AKASHVANI Madhya Pradesh से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं शेख महजबीन अलमास। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू इस महीने की 22 तारीख को 19 असाधारण बच्चों को प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार से सम्मानित करेंगी। इन बच्चों को कला और संस्कृति, वीरता, नवाचार, सामाजिक सेवा और खेलों में असाधारण उपलब्धियों के लिए चुना गया है। पुरस्कार पाने वाले बच्चों में नौ लड़के और दस लड़कियाँ हैं, जो दो आकांक्षी जिलों सहित अठारह राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के हैं। ये पुरस्कार पाँच से अठारह वर्ष की उम्र के बच्चों को दिए जाएँगे। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI तेईस जनवरी को प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार विजेताओं के साथ बातचीत करेंगे। राष्ट्रीय आपदा मोचन बल एनडीआरएफ आज अपना स्थापना दिवस मना रहा है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने इस अवसर पर बधाई देते हुए एक सोशल मीडिया में दूसरे लोगों की रक्षा के लिए अपने प्राणों का बलिदान करने वाले बहादुरों को नमन किया है। उन्होंने कहा कि बल के कर्मियों ने आपदा के समय जान माल की रक्षा की है और दुनिया के अन्य देशों में भी मदद का हाथ बढ़ाकर भारत की वसुधैव कुटुम्बकम की अवधारणा का संदेश दिया है। प्रदेश में होने वाले प्राण प्रतिष्ठा समारोह के संबंध में अनेक आयोजन हो रहे हैं। सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता विभाग के कैबिनेट मंत्री माननीय डॉक्टर वीरेंद्र कुमार जी के नेतृत्व में छतरपुर के मोटे के महावीर मंदिर में सफाई अभियान चलाया जा रहा है। किसान कल्याण एवं कृषि विकास मंत्री एंदल सिंह कंषाना ने भोपाल के कोलार स्थित खाटू श्याम मंदिर में सफाई की। केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया बाईस जनवरी को शिवपुरी के माधव चौक स्थित हनुमान मंदिर पर आयोजन में शामिल होंगे। खंडवा के मां तुलजा भवानी माता मंदिर प्रांगण में एक सौ आठ घंटे तक राम ज्योत प्रज्वलित रखने के लिए एक हार आठ किलो वजन के दिए का निर्माण किया गया है। इस दिए को कल प्रज्वलित किया। दिए में इक्कीस सौ किलो तेल डाला गया है। टीकमगढ़ के शासकीय स्नातकोत्तर महाविद्यालय में भगवान श्रीराम के जीवन चरित्र पर आधारित स्लोगन एवं पोस्टर मेकिंग प्रतियोगिता का आयोजन किया गया। राजधानी भोपाल में कार्बन उत्सर्जन नियंत्रित कर क्लीन कैपिटल के साथ ही ग्रीन कैपिटल बनाने की तैयारियाँ शुरू हो चुकी हैं। भोपाल को सोलर सिटी बनाने के लिए आगामी दो माह में घरों और विभिन्न स्थलों पर सोलर पैनल लगाए जाएँगे। कल एक उच्च स्तरीय बैठक में इसकी रूपरेखा तैयार की गई। बैठक में नगर निगम के महापौर, प्रमुख सचिव ऊर्जा, संभागायुक्त कलेक्टर, ऊर्जा विकास निगम में एमडी, नगर निगम आयुक्त सहित विद्युत वितरण कंपनी, ऊर्जा विकास निगम आदि के अधिकारी उपस्थित थे। बैठक में बताया गया कि भोपाल में ग्यारह सौ मेगावाट सोलर एनर्जी स्थापना और उपयोग का लक्ष्य निर्धारित कर क्रमबद्ध ढंग से जन सहयोग से अमल किया जाएगा। भोपाल में वर्तमान में 2000 मेगावाट विद्युत की खपत है। जबलपुर के लम्हेटा घाट बेड़ा घाट में देश का पहला जियो पार्क बनाया जा रहा है। प्रदेश के लोक निर्माण विभाग मंत्री राकेश सिंह ने इस जियो पार्क की स्थापना एवं उसकी परियोजना के संबंध में अधिकारियों की कल बैठक ली। श्री सिंह ने बताया कि जबलपुर में बनने वाला देश का पहला जियो पार्क जियोलॉजिकल संरचनाओं के साथ साथ मानव सभ्यता के विकास के अध्ययन, पर्यटन और संस्कृति के विकास में भी मील का पत्थर साबित होगा। बैठक में बताया गया कि जियो पार्क में स्थापित किया जाने वाला संग्रहालय विश्व स्तर का होगा और यहां three D modelling, thematic design, interactive touch table आदि अत्याधुनिक तकनीक का प्रयोग किया जाएगा। और अब मौसम। प्रदेश में इन दिनों कड़ाके की सर्दी पड़ रही है। ग्वालियर चंबल के क्षेत्र के कई जिले शीतलहर की चपेट में हैं। उत्तरी हवाओं की चपेट में आने से कई शहर दिन में भी ठिठुर रहे हैं। इधर शिक्षा विभाग ने ग्वालियर चंबल संभाग में स्कूलों के समय में परिवर्तन कर दिया है। यहां इकतीस जनवरी तक स्कूल ग्यारह बजे से ही खुलेंगे। बाकी जिलों में स्कूलों के समय में बदलाव का अधिकार जिला कलेक्टरों को सौंप दिए हैं। अब कुछ समाचार संक्षेप में। पन्ना जिले में पवई विधायक प्रहलाद लोधी के नेतृत्व में विकसित भारत संकल्प यात्रा शाहनगर पहुंची। ग्राम पंचायत शाहनगर में कैंप लगाकर जनता की समस्याओं का निराकरण किया गया। छिंदवाड़ा जिले के सौसर अनुभा के पुलिस थाना में गुरुवार को पुलिस अधिकारियों के साथ स्टाफ ने सफाई अभियान चलाया। कान्हा टाइगर रिजर्व मंडला के कोर जोन के अंतर्गत खमेरपानी में मादा बाघ का शव प्राप्त हुआ। बाघ की मृत्यु का कारण अन्य बाघ के साथ आपसी लड़ाई माना गया है। इस बुलेटिन में इतना ही। नमस्कार।